bhagalpur में डेंगू का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। जिले में डेंगू के डंक की चपेट में आने से एक प्राइवेट कंपनी के मैनेजर और माउंट एसएससी जूनियर सेक्शन के दूसरी कक्षा की एक छात्रा की मौत हो गई। मृतक मैनेजर की पहचान मुजाहिदपुर थाना क्षेत्र सिकंदरपुर निवासी स्वर्गीय जागेश्वर रजक के पुत्र मनीष कुमार के रूप में हुई है। वहीं मनीष की मौत की खबर मिलने के बाद पहुंचे परिजनों ने जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा महाविद्यालय अस्पताल के HDU ward के बाहर जमकर हंगामा करते हुए चिकित्सकों पर इलाज में लापरवाही बरतने का आरोप लगाया। इससे पूर्व भी bhagalpur में डेंगू की चपेट में आने से करीब आधा दर्जन की मौत हो चुकी है, जबकि अस्पताल प्रबंधन द्वारा इसकी पुष्टि नहीं की गई। मृतक के परिजनों ने बताया कि दो भाइयों में छोटा मृतक मनीष की शादी 3 वर्ष पूर्व जगदीशपुर में हुई थी और वो अपने पीछे पत्नी समेत 2 बच्चे छोड़ गए हैं। बता दें कि bhagalpur के सरकारी और निजी अस्पतालों में रोजाना डेंगू पीड़ित मरीजों की संख्या बढ़ती ही जा रही है, जो पीड़ित के साथ साथ स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन के लिए चिंता का सबब बन गई है। इधर घटना को लेकर मृतक के परिजनों ने कहा कि मनीष कुमार की तबीयत बिगड़ने के बाद बीते 16 SEPTEMBER को उसे इलाज के लिए जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा महाविद्यालय अस्पताल में भर्ती कराया गया, जिसकी स्थिति को गंभीर देखते हुए चिकित्सकों ने उसे बीती देर रात HDU ward में शिफ्ट कर दिया, जहां इलाज के दौरान आज उसकी मौत हो गई। वहीं बात अगर जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग की करें तो जागरूकता अभियान के साथ अस्पताल में इलाज के बेहतर इंतजाम को लेकर जिलाधिकारी समेत कई वरीय अधिकारी भी जायजा लेते रहे, लेकिन बावजूद इसके डेंगू ग्रसित मरीजों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। केंद्र सरकार द्वारा लाए गए संसद के विशेष सत्र के दूसरे दिन के कार्रवाई की शुरुआत भारत के नवनिर्मित संसद भवन में हुई, जिसमें लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कार्रवाई की शुरुआत से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सभी सांसदों को संबोधित करने को कहा। वहीं नए संसद भवन के पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महिलाओं के हर क्षेत्र में तेजी से बढ़ने और हक एवं अधिकार की बात को रखते हुए महिला आरक्षण बिल को पटल पर रखने की बात कही। इस दौरान केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने लोकसभा के पटल पर महिलाओं के लिए लोकसभा और विधानसभा में 33% सीटें आरक्षित करने वाला नारी शक्ति वंदन अधिनियम विधेयक पेश किया, जबकि बुधवार को इस बिल पर चर्चा हुई, जिसके बाद लोकसभा में यह बिल पास हो गया। इसको लेकर देश भर में महिलाओं के बीच काफ़ी खुशी का माहौल देखा जा रहा है, जबकि 15 साल के लिए प्रस्तावित महिलाओं के आरक्षण का बिल लोकसभा में पास होने के बाद bhagalpur भाजपा समेत नारी शक्ति के बीच खासा उत्साह का माहौल है। वहीं नारी शक्ति वंदन अधिनियम बिल को लेकर बुधवार को bhagalpur भाजपा के महिला मोर्चा की ओर से खलीफाबाग चौक पर आभार कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जहां काफी संख्या में भाजपा महिला प्रकोष्ठ की नेत्री और महिला कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे को मिठाई खिलाने के साथ रंग गुलाल लगाया और गले मिलकर महिलाओं के अधिकार से जुड़े इस बिल के लिए खुशी का इजहार किया। इस दौरान सभी महिलाओं ने नारी शक्ति वंदन अधिनियम बिल को संसद में प्रस्तावित करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रति आभार व्यक्त करते हुए कहा कि उन सभी को उम्मीद है कि राज्यसभा में पेश करने के बाद यह बिल जल्द ही लागू होगा, जिससे महिलाओं को भी चुनावी राजनीति में उनका अधिकार मिल सकेगा। मौके पर भाजपा नेत्री प्रीति शेखर, आरती यादव, धर्मशीला गुप्ता समेत काफी संख्या में भारतीय जनता पार्टी की महिला कार्यकर्ता समेत कई प्रकोष्ठ के कार्यकर्ता मौजूद रहे। भागलपुर के सेंट जोसेफ स्कूल के 9वीं कक्षा की छात्रा से दुष्कर्म के प्रयास मामले को लेकर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की ओर से मंगलवार को स्कूल के प्राचार्य अमलराज का पुतला दहन करने का प्रयास किया गया था, जिसकी अनुमति नहीं लेने की बात कहकर नाथनगर, ललमटिया और विश्वविद्यालय थाना की पुलिस द्वारा रोककर एबीवीपी के दो कार्यकर्ताओं को हिरासत में ले लिया गया था, जिसे बाद में छोड़ दिया गया। वहीं जिला और पुलिस प्रशासन द्वारा स्कूल प्रबंधन और दोषियों को संरक्षण देने का आरोप लगाते हुए एबीवीपी कार्यकर्ताओं ने बुधवार को खलीफाबाग चौक पर जिला प्रशासन का पुतला दहन किया। वहीं विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं ने जिला प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुए छात्रा का यौन शोषण और दुष्कर्म का प्रयास करने वाले शिक्षक के साथ स्कूल के प्राचार्य और प्रबंधन के खिलाफ भी कार्रवाई करने की मांग की। साथ ही एबीवीपी कार्यकर्ताओं ने कहा कि भागलपुर पुलिस अपना काम करने की बजाय स्कूल प्रबंधन से मोटी रकम लेकर छात्रों एवं पीड़ित पक्ष के विरोध को दबाना चाह रही है। मौके पर काफी संख्या में विद्यार्थी परिषद के नेता और कार्यकर्ता मौजूद रहे। भागलपुर के विभिन्न पूजा पंडालों में वेदी पर मंगल मूर्ति भगवान गणेश की प्रतिमा स्थापित कर पूरे विधि विधान से पूजा अर्चना की गई। बताया जा रहा है कि भागलपुर शहर के 40 जगहों पर पूजा पंडाल बनाकर धूमधाम से गणेश पूजा की जा रही है। वहीं गणपति के दर्शन और पूजन के लिए भक्तों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। सिकंदरपुर, भीकनपुर, रामसर, बूढ़ानाथ, खंजरपुर, जरलाही, पर्वती, नाथनगर के अलावा सबौर में भगवान गणेश की प्रतिमा स्थापित कर गौरीपुत्र गणेश की पूजा अर्चना की गई। वहीं सोनापट्टी शर्मा चौक पर इस वर्ष अम्बई के मूर्तिकार रंजीत पंडित ने 61 किलो सुपारी से भगवान गणेश की प्रतिमा बनाई है, जिसे देखने के लिए अलग अलग जगहों से लोग पहुंच रहे हैं। इधर दक्षिणी क्षेत्र स्थित वारसलीगंज में मां शेरावाली क्लब की ओर से भगवान गणेश को 211 किलो के एक लड्डू का भोग लगाया गया, जबकि कई जगहों पर सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया। इसके अलावा जोगसर विसरी मंदिर में गणेश उत्सव को लेकर गणपति बप्पा की 10 फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की गई है, जहां 1 क्विंटल के लड्डू का भोग लगाया गया। इधर गणेश पूजन समारोह को लेकर शहर में पुलिस प्रशासन द्वारा चुस्त दुरुस्त सुरक्षा व्यवस्था की गई है और गणेश चतुर्थी को लेकर 113 स्थलों पर मजिस्ट्रेट और पुलिस बलों की तैनाती करने की बात कही गई है।
MP1 में जब नौकरी करता हूँ और मैं ये डायबिटीज़ बीमारी से एक साल से बहुत परेशान था। तो मैंने पेपर में देखा, पेपर में सुना रहा डायबिटीज़ का इलाज होता है, तो हम यहाँ पर आए तो मेरा उससे पहले 300 से ऊपर था। तो यहाँ आकर के डॉक्टर इसे इलाज कराए तो एक हफ्ता के बाद में मेरा बीपी घट करके 120 में आ गया। तो अभी बहुत उस समय में हमको बहुत मतलब तकलीफ होता था, महसूस होता था शरीर में, मतलब सुस्तपान चक्कर जैसा लगता था। लेकिन अब ये दवाई खाने के बाद हमको बहुत शरीर में ताकत आ रहा है, मतलब फुर्ती भी आ रहा है, ताकत आ रहा है, कोई बीमारी जैसे नहीं है। तो अभी हमको एकदम बिल्कुल ठीक है, सब चीज़ स्वस्थ है, शरीर स्वस्थ है। इसीलिए हमको ये दवा से हमको मतलब कि एक बिल्कुल एकदम हमको शरीर में एकदम स्वस्थ महसूस हो रहा है। और बीपी मेरा कंट्रोल, अब मेरा शुगर भी कंट्रोल में है और मेरा बीपी भी एकदम अभी फिलहाल कंट्रोल में है। यही मेरा कहना है।
bhagalpur जिला प्रशासन शहर में सरकारी जमीन पर अतिक्रमण करने वालों के खिलाफ सख्त नजर आ रहा है और अतिक्रमण के खिलाफ प्रशासन द्वारा बुलडोजर की कार्रवाई लगातार जारी है। दरअसल bhagalpur समाहरणालय परिसर स्थित जिला परिषद के सामने आपदा प्रबंधन कार्यालय के समीप अवैध रूप से दुकान बनाकर वर्षों से अतिक्रमण किया गया है, लेकिन अब दुकानदारों के खिलाफ जिला प्रशासन के द्वारा कार्रवाई करते हुए दुकान पर बुलडोजर चलाकर अतिक्रमित जमीन को मुक्त कराने की प्रक्रिया जारी है। बताया जा रहा है कि यहां पर 4 दुकानों को हटाने की कार्रवाई की जानी है, जबकि फिलहाल प्रशासन के द्वारा एक दुकान को ध्वस्त कर जमीन को अतिक्रमण मुक्त करा लिया गया है। यह कार्रवाई मजिस्ट्रेट और जगदीशपुर सीओ की मौजूदगी में हुई, जहां काफी संख्या में पुलिस के अधिकारी और जवान के अलावा राजस्व कर्मचारी मौजूद थे। bhagalpur नगर निगम में आउटसोर्सिंग एजेंसी के सफाई कर्मियों ने मंगलवार की सुबह सफाई और कूड़ा उठाने से इनकार कर दिया, जिससे वार्ड नंबर 14 से 32 तक लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा। बताया जा रहा है कि पिछले 1 माह 17 दिन से सफाई कर्मियों को एजेंसी के द्वारा मानदेय नहीं दिया गया था, जिसके विरोध में सफाई कर्मियों ने अचानक हड़ताल शुरू कर दी। वहीं इसके बाद बुधवार को सफाई कर्मियों को मानदेय भुगतान कर दिया गया, जिसके बाद सभी सफाई कर्मियों ने एक दूसरे को मिठाई खिलाकर खुशी का इजहार किया और नगर आयुक्त डॉक्टर योगेश सागर, महापौर डॉक्टर वसुंधरा लाल एवं उप महापौर के प्रति आभार व्यक्त किया।
के माध्यम से मैं महापौर महोदया और नगर आयुक्त महोदय और डॉक्टर सलाउद्दीन हसन साहब, इन तमाम लोगों को और विनय प्रसाद यादव, मनोज मनोज चौधरी जोनल प्रभारी हमारे और आदित्य जायसवाल जो हमारे स्वास्थ्य शाखा प्रभारी हैं और हमारे एजेंसी, ये तमाम लोगों के बीच बातें हुई और उन्होंने संज्ञान में लेते हुए त्वरित कार्रवाई करते हुए हम लोगों को तमाम सफाई कर्मचारियों को वेतन देने का कार्य किया। इसके लिए मैं इन सभी पदाधिकारियों को धन्यवाद देना चाहता हूँ।